प्रश्न सत्ताईस, सत्रह से नीचे विषम संख्याओं का योग है, तो इसका एक सूत्र है n प्लस एक बटा दो का वर्ग। तो सत्रह से नीचे कह रहा है, सत्रह से नीचे मतलब सत्रह से नीचे यानी सत्रह से पहले कौन सा विषम संख्या है, पंद्रह है, ठीक है। तो n के जगह पे क्या रखेंगे, पंद्रह। तो पंद्रह जोड़ एक बटा दो का वर्ग, पंद्रह जोड़ एक कितना होगा, सोलह, सोलह बटा दो का वर्ग। तो सोलह को दो से भाग देंगे तो आठ आएगा, आठ का वर्ग कितना होगा, चौंसठ, यानी इसका उत्तर आएगा चौंसठ। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। तो सत्रह से नीचे कह रहा था, इसका मतलब हुआ कि पंद्रह तक, तो प्रथम पंद्रह विषम संख्याओं का योग का सूत्र क्या हो जाएगा, n प्लस एक बटा दो का वर्ग। या इस सूत्र को ऐसे हम कह सकते हैं, लगातार n तक की विषम संख्याओं का योग बराबर होता है n जोड़ एक बटा दो का वर्ग। प्रश्न अट्ठाईस, सत्रह से नीचे सम संख्याओं का योग है, तो इसमें हम सूत्र लगाएंगे n बटा दो गुना n बटा दो जोड़ एक। तो लगातार n तक की सम संख्याओं का योग का सूत्र क्या है, n बटा दो गुना n बटा दो जोड़ एक। तो यहाँ पे कह रहा है सत्रह से नीचे, यानी सत्रह से पहले सम संख्या कौन है, सोलह है। तो n के जगह पे क्या रखेंगे, सोलह। सोलह बटा दो गुना सोलह बटा दो जोड़ एक। सोलह को दो से भाग देंगे तो आठ गुना सोलह को दो से भाग देंगे तो आठ आएगा, आठ जोड़ एक करेंगे तो नौ आएगा, यानी आठ नंबर बहत्तर। तो इसका उत्तर होगा बहत्तर, जो कि है ऑप्शन डी में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बहत्तर।
प्रश्न उनतीस, अठारह से नीचे अभाज्य संख्याओं का योग है। तो अठारह से नीचे अभाज्य संख्या कौन कौन है उसको पहले हम लिख लेते हैं। दो है, उसके बाद तीन है, उसके बाद पाँच है, सात, ग्यारह, तेरह और सत्रह, ये सब है। अठारह से नीचे अभाज्य संख्या में हो गया दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह। अब कह रहा है इसका योग, यानी इसको जोड़ देना है, तो इसको जोड़ने पे कितना आ जाएगा, देखिए दो जोड़ तीन जोड़ पाँच जोड़ सात जोड़ ग्यारह जोड़ तेरह जोड़ सत्रह बराबर कितना आएगा, तो सत्रह तेरह हो गया तीस, और इधर से देखिए पाँच तीन आठ दो दस, यानी तीस दस चालीस हो गया, और ग्यारह सात अठारह, यानी चालीस अठारह अंठावन। तो अठारह से नीचे अभाज्य संख्याओं का योग क्या होगा, अंठावन, जो कि है ऑप्शन बी में। प्रश्न तीस, सत्तर और नब्बे के बीच अभाज्य संख्याएँ होगी। तो सत्तर और नब्बे के बीच में अभाज्य संख्या कौन कौन होता है उसको यहाँ पे बताना है। तो देखिए सबसे पहले इकहत्तर हो गया अभाज्य संख्या, उसके बाद तिहत्तर, उसके बाद उनासी, उसके बाद तिरासी और उसके बाद नवासी। तो सत्तर और नब्बे के बीच में कितना अभाज्य संख्या आया, एक दो तीन चार पाँच, पाँच आया, तो इसका उत्तर होगा पाँच। तो सत्तर और नब्बे के बीच में कितना अभाज्य संख्या है उसको लिखना है। तो देखिए कितना है, एक दो तीन चार पाँच, यानी ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इकतीस, किन्हीं दो अंकों की एक संख्या के दोनों अंकों का योग ग्यारह है, यदि संख्या का इकाई अंक छः हो तो वह संख्या है। तो इसमें क्या कह रहा है, किन्हीं दो अंकों की एक संख्या के दोनों अंकों का योग कितना है, ग्यारह। देखिए ग्यारह है दोनों अंकों का योग, यदि संख्या का इकाई अंक छः है, देखिए इकाई अंक क्या है, छः है, तो दहाई अंक दो अंकों की संख्या है तो इकाई और दहाई अंक होगा। तो देखिए छः में क्या जोड़ेंगे कि ग्यारह आएगा, पाँच जोड़ेंगे, ठीक है, यानी इसका उत्तर क्या हो जाएगा, छप्पन, क्योंकि इकाई अंक दिया हुआ है और उन दोनों अंकों का योग ग्यारह है तो दहाई अंक क्या होगा, पाँच होगा, क्योंकि छः में पाँच जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, ग्यारह। तो इकाई अंक छः है तो दहाई अंक क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, यानी संख्या हो जाएगा छप्पन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी। प्रश्न बत्तीस, किसी संख्या में इकाई का अंक पाँच, दहाई का अंक छः और सैकड़ा का अंक सात है तो वह संख्या होगी। तो किसी संख्या में इकाई इकाई का अंक क्या है, पाँच है, दहाई का अंक छः है, तो दहाई का अंक यहाँ पे लिखते हैं, और सैकड़ा का अंक सात है, तो संख्या क्या हो गया, सात सौ पैंसठ। देखिए इकाई दहाई सैकड़ा, इस तरह से हम हम लोग पढ़ते हैं, इकाई दहाई सैकड़ा। तो इकाई का अंक पाँच कह रहा है, दहाई का अंक छः कह रहा है और सैकड़ा का अंक सात कह रहा है, तो इस तरह से लिख लेंगे। तो इसका उत्तर हो गया सात सौ पैंसठ, जो कि है ऑप्शन बी में। तैतीस, प्रश्न तैतीस, चार छः आठ दस, फिर खाली स्थान है यहाँ पे, चौदह सोलह में लुप्त स्थान में किस अंक को रखा जाए कि क्रम नहीं टूटे। तो यहाँ पे क्या दिया है, चार कौमा छः कौमा आठ कौमा दस कौमा खाली स्थान कौमा चौदह कौमा सोलह। तो देखिए यहाँ पे लुप्त स्थान है, यहाँ पे कौन सा संख्या आएगा कि यहाँ पे जो क्रम है वह नहीं टूटेगा। तो यहाँ पे क्रम कैसा है, देखिए चार में दो जोड़ने पे छः आ रहा है, छः में दो जोड़ने पे आठ, आठ में दो जोड़ने पे दस, दो दो जोड़ने पे बढ़ रहा है, तो दस में दो जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा बारह, यानी यहाँ पे क्या होगा बारह होगा। लुप्त स्थान में, लुप्त स्थान में क्या भरेंगे बारह। देखिए बारह में दो जोड़ने पे चौदह, चौदह में दो जोड़ने पे सोलह, तो इस तरह से क्रम में है ये संख्या। तो यहाँ पे क्या होगा बारह, यानी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौंतीस, पाँच दस पंद्रह लुप्त स्थान पच्चीस तीस में लुप्त स्थान के स्थान पर आने वाली लुप्त संख्या होगी। तो यहाँ पे प्रश्न है पाँच कौमा दस कौमा पंद्रह कौमा खाली स्थान कौमा पच्चीस कौमा तीस। तो देखिए लुप्त स्थान में भरना है, तो यहाँ पे कैसे बढ़ रहा है संख्या, पाँच में पाँच जोड़ने पे दस आ रहा है, देखिए दस में पाँच जोड़ेंगे तो पंद्रह, तो पंद्रह में पाँच जोड़ने पे क्या हो जाएगा बीस, बीस में पाँच जोड़ने पे पच्चीस, पच्चीस में पाँच जोड़ने पे तीस, यानी पाँच पाँच जोड़ने पे संख्या आगे बढ़ रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा बीस, इसका उत्तर। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में क्या है बीस है, तो यहाँ पे क्या भरेंगे, इसका उत्तर होगा बीस। तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है।